अगर आपको बालों की समस्या है बाल जल्दी तूटते हैं दो मुहे हो रहे हैं सिक्री है डेंडर्फ है या आपको चेहरे का किस्वी परकार का कोई रोग है तो आज हम आपको एक ऐसा फार्मूला बताएंगे जिसे अपना करके आप अपने चेहरे को गोरा बना सकते हैं चमकदार बना सकते हैं दाग दब्बों को हटा सकते हैं फोड़ा फुंसी को हटा सकते हैं क्योंकि हर घर के अंदर एक ऐसा हर्मल पोधा पाए जाता है आपके आस्पडोस के अंदर जिसके अंदर बहुत से विटामिन और मिनरल्स पाए जा रहे हैं जिससे की हम परिचित ही नहीं है हम सोचते हैं कि यह पोधा हमारे किसी काम का नहीं है जबकि इसी पोधे की जेल बना करके मार्किट के अंदर बहुत से पैसे लिए जा रहे है उसके अंदर केमिकल डाल करके उसको प्रिजर्वेटिव डाल करके उसके उसको बचाया जा रहा है उसकी life को बढ़ाय जा रहा है जबकि आपके घरों के अंदर आपके आसपरोस में आपके पारक के अंदर गार्डन के अंदर ये पोधा पाये जाता है जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि अलुविरा के अंदर विटामिन A, विटामिन C, E, फोलिक एसीड, B1, B2, B3 और B6 परचूर मात्रा के अंदर पाये जाता है और साथ ही साथ अगर इसको कोई इनसान सेवन करता है खाने के लिए तो उसको बहुत सी बिमारियों से भी निजात मिलता है जैसे खांसी है, जुकाम है, सिर्दर्द है, कबज है, आंखों के अंदर जलन है, पानी आ रहा है आंखों के अंदर, कान के लिए, कानों के अंदर अगर कान बहना शुरू हो गया है, कान से सुनाई कम दे रहा है मुहासों के लिए, skin के disorder के लिए, तवचा के लिए, तवचा में खुजली या चक्ते हो गई है, ring warming हो गई है, किसी परगार की कोई allergy हो गई है, body की immunity को बढ़ाता है और मुटापे को भी कम करने के लिए ये बहुत फाइदेमंद है तो आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे केवल एक ऐसा formula जो आपके चहरे को चमकदार बना देगा, आपने करना है कि एक aloe vera की leaf ले लेनी है और इसको side से इस तरीके से इसके कांटों को आपने थोड़ थोड़ा काट देना है ताकि ये face के उपर ना चले जा आतों से इसको धीरे धीरे इस तरीके से इसके कांटों को आप काट देंगे और इसके बीच के हिस्से को भी आप इस तरीके से उतार दीजिए, सिर्फ aloe vera का जो gel है, सिर्फ jelly jelly वाला भाग पत्ते के उपर रह जाएगा और उपर उपर का leaf हम इसको उतार देंगे, इस तरी इस तरीके से, चमच की सायता से इसको एक कटोरी के अंदर, बाउन के अंदर निकाल देना है, बिल्कुल बारी करने के लिए आप इसको mixi grinder की भी सायता से इसको ले सकते हैं, इसको यूज कर सकते हैं, और दिन के अंदर दो बार हो सके, तो इसका यूज दो बार कीजी, इस इसको बरी किस तरीके से आप कर सकते हैं और इसके अंदर आधा चम्मच हल्दी का यूज करना है इस तरीके से इसको मिक्स कर देना है और थोड़ा से इसके अंदर लेमन लेमन का जो रस है इसको निचोड़ देना है आधा नीमू हमने इसके अंदर निचोड़ दिया है और इ इस mixture को अच्छे से mix कर लेना है, बिल्कूल एक दूसरे के साथ में ये mix हो जाए, इस तरीके से हमने इसका प्रयोग करना है, और मैं मेरे सयोगी को कहुँगा कि वो लगा करके इसको face के ऊपर दिखाए, बिल्कूल हलके हाथों से इसको face के ऊपर आपने मसाज देनी है, हलके हाथों से cloak wise एक ही तरफ दिशा के अंदर मसाज दे सकते हैं, forehead के ऊपर, chin के ऊपर, chicks के ऊपर, nose के ऊपर, पूरे के पूरे face के ऊपर आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, कम से कम 45 मिनट या आदे घंटे के लिए इसको आपने लगा करके छोड़ देना है, और उसके बार में normal पानी के साथ में इसको wash कर लेना है, और सूती कपड़े के साथ में इसको साफ कर देना है, अगर आपके बाल लंबे हैं और टूट रहे हैं, दो मुहे हो रहे हैं, और तो बालों के अंदर अगर शाइन कम हो रही है, तो आप को एक ऐसा फार्मूला बताएंगे, जिससे कि आपके जो बाल हैं वो रफ हो गए हैं, और दो मुहे हो गए हैं, तो आप को यह फार्मूला निजात दिलाएगा, सिक्री से, दो मुहे बालों से, डेंडर्फ से और समय से पहले हो रहे सफेद बालों से सेम हमने एलुवीरा का जो गुदा है जो इसकी जेल है इसको हमने बाॉल के अंदर निकाल देना है इस तरीके से और इसको मिक्सचर को त्यार करने के लिए इसके अंदर हम बालों के इसाफ से आप डाल दीजेगा आदा चमच पोना चमच आपने इसके अंदर शहद मिक्स करना है और एक चमच इसके अंदर आपने एपल विनेगर एपल विनेगर का प्रयोग करना है और इसको मिक्स्चर को अच्छे से मिक्स कर लेना है इसको बालों के अंदर हमें दो तरीके से लगा सकते हैं अगर छोटे बाल है जैंट्स है तो वो अपने बालों के अंदर इसको अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर सकता है अगर इसके अंदर दाने रह रहे हैं आप जिस परकार से देखेंगे कि इसके अंदर जो aloe vera के crystal है ये रह जाता है तो इसके लिए आप mixi grinder के अंदर इसको mix कर सकते हैं और अपने हाथों के अंदर इस तरीके से इसको ले करके और दोनों हाथों में इस तरीके से करके और बालों के अंदर इस तरीके से लगा सकते हैं या आपको dandruff हो गया है तो आप इसको यहाँ पर इस तरीके से स्कैल्प के अंदर लगा सकते हैं और कम से कम आदा गंटा और पंतालिस मिनिट के लिए इसको छोड़ देना है और उसके बाद में हलके हातों से पानी के साथ मलसीफाई करते हुए स्कैल्प को और पानी से रिंस कर देना है इसको दो देना है आप देखेंगे कि चंद दिनों के अंदर आपके बाल जड़ने बंद हो जाएंगे सिकरी है तो साथ से दस दिनों के अंदर आपको उसके अंदर रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा आपके बाल चमकदार और दो मुहे खतम हो जाएंगे हम उमीद करते हैं कि आपको हमारे द्वारदी के जानकारी से जरूर लाब मिलता होगा हमारा एक ही मक्सद है कि भाई राजीव दिख्षित जी की याद के अंदर जो हम वीडियोस बनाते हैं ताकि आप अपने डोक्टर खुद बन सकें जै हिन जै भारत